Hello and welcome back students. हम लोग पढ़ रहे थे CG Board class 10th English की यूनिट फर्स्ट इंस्पिरेशन का reading B, How the little kite learn to fly. इस लेसन का एक्सप्लेनेशन हम लोग इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अगर आप वो नहीं देखे हो ना तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाकर देख लेना। अभी इस वीडियो में हम लोग इसके लेसन के Questions Answers को पढ़ेंगे। तो सबसे स्टार्टिंग में यहाँ पे टिक द करेक्ट ऑप्शंस पूछे थे कुछ कुछ क्वेश्चंस। फर्स्ट है the big kite flew away because, यानी कि जो बिग काइट था वो क्यों उड़ गया था वहाँ से, ताकि वो क्या कर सके, जो स्मॉल वाला काइट है वहाँ पे उसको, लिटिल काइट को वो एनकरेज कर पाए। तो इसका आंसर हो जाएगा option B, he wanted to encourage the little kite. Next है क्वेश्चन 2, in the beginning the little kite was, यानी कि स्टार्टिंग में, बिगिनिंग में लिटिल काइट को कैसा फील हो रहा था? लिटिल काइट उस वक्त क्या था, कॉन्फिडेंट नहीं था ना अपने फ्लाइंग को लेकर के, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा option B, not confident. Next है the little kite succeeded because of, यानी कि लिटिल काइट क्यों सक्सीड हुआ, जस्ट बिकॉज वो एफर्ट्स दिखाया। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हिज एफर्ट्स। ये हो गया पूरा। अब नेक्स्ट है Questions Answers. तो फर्स्ट क्वेश्चन था what was the little kite afraid of, little kite को किस चीज़ का डर लग रहा था? So the little kite was afraid of flying high. Next है why did the little kite's paper stir. Stir का मतलब होता है ना यहाँ पे शेक होना, हिलना। तो लिटिल काइट क्यों हिल रहा था ऐसे, तो ऑब्वियसली वो अपने फियर के वजह से। So the little kite's paper stirred because of its fear. ये जो क्वेश्चंस हैं ना स्टूडेंट्स, इसके बहुत ही स्मॉल स्मॉल आंसर्स हैं, लाइक आप थोड़े छोटे क्लासेस में पढ़े होगे, जूनियर क्लासेस में, उस टाइप के आंसर्स हैं। तो आपको इस लेसन में कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं जाने वाला है, सिंपली अगर आपको इस लेसन का अराउंड जो स्टोरी है वो पता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है how did the boys look like from the sky. अब स्काई से उस लिटिल काइट को बॉयज़ कैसे दिख रहे थे, तो अब वो क्योंकि बहुत हाइट पे थी तो उसको वहाँ से स्पॉट्स में नज़र आ रहे थे। So the boys look like small spots moving round from the sky. Next question number 4, pick out the words from the poem that tell us that the little kite was frightened. Poem में वैसे कौन-कौन से वर्ड्स हैं जिसको देख के आपको पता चल रहा था कि लिटिल काइट जो है वो फ्राइटेंड है। तो यहाँ पे जो वर्ड्स थे वो क्या थे, फॉल, कि वो गिर जाएगा, उस बात का डर। उसके बाद अफ्रेड, फियर, स्टर्ड, ट्रेम्बलिंग, ये सारे वर्ड्स जो हैं वो इस चीज़ को बताते हैं कि जो लिटिल काइट है वो फ्राइटेंड था। नेक्स्ट है how did the little kite feel when it sailed up the sky, यानी कि जब लिटिल काइट ऊपर उड़ रहा था तब उसको कैसा फील हो रहा था। So when the little kite sailed up in the sky it felt thrilled with pride. उसको कैसा फील हुआ, वो एकदम थ्रिल्ड था और बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील हो रहा था उसको अपने ऊपर। नेक्स्ट है who were the little kite's companion up in the sky. Sky में उसके कंपेनियंस कौन-कौन थे, तो स्काई में उसके कंपेनियंस थे बर्ड्स एंड क्लाउड्स। तो आप आंसर में लिखेंगे the birds and clouds were the little kite's companion up in the sky. Students इसका आंसर फ्रेम करना बहुत सिंपल होता है, जो कि आप स्टार्टिंग में भी देखे होंगे।
आपको जो क्वेश्चंस में जो स्टेटमेंट्स दिया है उन्हीं स्टेटमेंट स्टेटमेंट्स को उठाना है वहाँ से, और बस जो क्वेश्चन में आपको हु, व्हाट, व्हेन, हाउ ये सारे जो टर्म्स मिलते हैं सिर्फ उनको रिप्लेस करना होता है एग्जैक्ट मीनिंग से जो आप स्टोरी से समझे। अब स्टोरी अगर आपको पूरा पता है तो आप सारे आंसर्स को खुद से भी फ्रेम कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये सारे आंसर्स पसंद आए और समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट होगा ना तो आप वो comment में पूछ लीजिएगा। एंड अगर आप हमसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो Telegram चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching and please do subscribe if you are new to our channel.